दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ कि अपने बैंक खाता को आधार से कैसे लिंक कर सकते हो, यानी कि दोस्तों डीबीटी से कैसे लिंक कर सकते हो। इस वीडियो में दोस्तों आपको कंप्लीट जानकारी बताने वाला हूँ, लिंक करने का तरीका बताने वाला हूँ। इस वीडियो में दोस्तों दो पार्ट में इस वीडियो को बताने वाला हूँ। पहले पार्ट में आपको बताऊँगा कि कैसे आपको चेक करना है आपका लिंक है या तो नहीं। दूसरे पार्ट में यहाँ पे बताऊंगा कि कैसे आप यहाँ से लिंक कर सकते हो। सब कुछ बताऊंगा, बस वीडियो को आखिरी तक बने रहना, क्योंकि दोस्तों सरकारी काम वाला जो भी पैसा मिलता है वो डायरेक्टली आपके आधार कार्ड के थ्रू डीबीटी के माध्यम से आपके बैंक खाता में ट्रांसफ़र किया जाता है। ऐसे में दोस्तों आपके आधार कार्ड के साथ बैंक खाता लिंक होना ज़रूरी है। अगर दोस्तों लिंक नहीं रहता है तो आपको सरकारी बेनिफिट जो भी पैसा मिलता है आपके खाता तक नहीं पहुंच पाएगा। इसलिए दोस्तों आपके बैंक खाता के साथ आधार कार्ड लिंक होना ज़रूरी है। सब कुछ बताऊँगा इस वीडियो में, तो इस वीडियो को आखिर तक बने रहना। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पर अपडेट मिल जाएगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपके आधार कार्ड के साथ बैंक खाता लिंक है या तो नहीं, डीबीटी एक्टिव है या तो नहीं है। उसके लिए दोस्तों यहाँ पे गूगल क्रोम ओपन करना है, इसमें लिख देना है D B T Bharat dot G O V dot in. इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पे दोस्तों डीबीटी भारत का ऑफिशियल पोर्टल पे आ जाओगे, इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। अब दोस्तों सबसे पहले ही यहाँ पे जैसे ही मोबाइल से करोगे तो यहाँ पे पहले ही ब्लू कलर में आ जाएगा citizen bank account Aadhaar link status, जैसे यहाँ पे देखते हो इसी ब्लू कलर पे आपको क्लिक कर देना है। इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्टली आपको दे दूंगा। अब दोस्तों इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है दोस्तों आधार नंबर को इंटर करने के लिए। उसके बाद सेम टू सेम यही वाला सिक्योरिटी कोड को यहाँ पे डालना है, फिर सेंड ओटीपी बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे सेंड ओटीपी बटन पे क्लिक करोगे तो आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी चला जाएगा। तो चलिए मैं फटाफट से भर लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैं सब कुछ भर दिया, फिर सेंड ओटीपी बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे दोस्तों सेंड ओटीपी बटन पे क्लिक करोगे तो आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर है वहाँ पे ओटीपी भेज दिया जाएगा और यहाँ पे साफ साफ आपको इंडिकेट भी कर देगा कि भेज दिया गया है। आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन जैसे ही करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा, जैसे यहाँ पे देख सकते हो इंटर ओटीपी का। तो यहाँ पे ओटीपी को इंटर कर देना है, फिर सबमिट बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे सारा डैशबोर्ड खुल जाएगा, जैसे यहाँ पे देखते हो। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपका बैंक अकाउंट का नाम दिख जाएगा, जो भी आपके डीबीटी से लिंक है, आधार कार्ड से लिंक है, वो साफ साफ यहाँ दिखते हैं। अगर दोस्तों आपको यहाँ पे दिख जाएगा लिंक तो आपको लिंक करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। उसके साथ में दोस्तों यहाँ पे एक्टिव दिखा होना चाहिए, यहाँ पे स्टेटस में सेटिंग स्टेटस में आपका एक्टिव होना जरूरी है। अगर आपका इनएक्टिव है तो कैसे करना है एक्टिव उसको भी बता देता हूँ। तो दोस्तों ये पहला तरीका है चेक करने का। अब बात करते हैं यहाँ पे दूसरा तरीका कि लिंक कैसे करना है।
उसके लिए दोस्तों सबसे पहले अपना आधार कार्ड को ले जाना है, उसके बाद बैंक पासबुक और दोस्तों बस दो काम, आधार कार्ड, बैंक पासबुक और आपका पैन नंबर को या तो पैन कार्ड का फोटोकॉपी लेके दोस्तों आपको चले जाना है अपने बैंक ब्रांच में। यहाँ पर कोई भी घर बैठे आप लिंक करने का कोई तरीका नहीं है। आपका लिंक करना है तो आपको दोस्तों आपका डीबीटी लिंक करना है, यानी कि यहाँ पे आपका डीबीटी आधार कार्ड के साथ बैंक खाता लिंक करना है तो डायरेक्टली आपको अपने ब्रांच में विजिट करना है। जो भी बैंक में आप लिंक करना चाहते हो, जहाँ आपका बैंक पासबुक है वहाँ पे अपना आधार कार्ड को लेके जाना है, पैन कार्ड को लेके जाना है और दोस्तों यहाँ पे आपका बैंक पासबुक का फोटोकॉपी लेके जाना है और एक फ़ोटो लेके जाना है। उसके बाद वहाँ पे एक फॉर्म मिलेगा, वहाँ पे बोलना है कि आधार कार्ड से डीबीटी लिंक करना है तो एक फॉर्म दिया जाएगा, उसमें सारा अपना अकाउंट नंबर, एड्रेस वगैरह भर देना। उसके बाद वहाँ पे जमा कर देना तो आपका दो दिन के अंदर में लिंक हो जाएगा। अगर दोस्तों यहाँ पे आपका एक्टिव नहीं दिखा रहा है तो भी आपको वहाँ पे बोलना है कि मेरा एक्टिव नहीं दिखा रहा है, आप स्क्रीनशॉट दिखा देना, ये वाले स्क्रीनशॉट को रखे रहना ताकि उनको बैंक वाला को तुरंत समझ में आ जाएगा। तो हैंड टू हैंड वहाँ पे एक्टिव कर दिया जाएगा, आधार कार्ड और बैंक पासबुक को जमा करवाया जाएगा फोटोकॉपी, तो तुरंत से तुरंत यहाँ पे लिंक हो जाएगा। तो इस टाइप से दोस्तों अपना डीबीटी लिंक कर सकते हो घर बैठे। अगर आपको बोला जा रहा है कि ऐसे करो वैसे करो तो मैं यहाँ पे क्लियर बता देता हूँ, कोई भी ऐसे तरीका नहीं है जिससे आपका घर बैठे लिंक हो पाएगा। आपको अपने नज़दीकी ब्रांच में जाना ही पड़ेगा ताकि दोस्तों आपका तुरंत से तुरंत चेंज हो जाएगा। तो इस वीडियो में यही चीज़ आपको जानकारी देना था। जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना और इसी टाइप से वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। बाकी कोई भी प्रॉब्लम है, वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर कमेंट करना।